आपका स्वागत है मेरा नामे डॉक्टर दीपक लेकर में मनोविकार सेक्स्रोग संभुहन तथा विसन मुझी तग्यों महाराष्टे में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं कभी सारा लोग मेरे पास में आते हैं मांसिक बिमारियां लेके शरीक बिमारियां लेके और शरीक की बिमारियां कुछ निकलता नहीं है और कि निकलता नहीं इसके मतलब सब तरह की टेस्ट हो जाती है उसमें कुछ खराबी दिखती नहीं मगर बिमारी शरीर की है जिसमें शर अंसर होने की संभावना बहुत जबाना होती है, बंदो आई शार है, छेरे एक बीमारी है, उनको डिपरेशन बहुत जली आ जाता है, जिनको जो लोग self criticize करते हैं, self criticize, मतलब आलोचना करते रहते हैं, खुद को criticize करना, या other criticism, मतलब others को criticize करते हैं, लोगों को criticize करना, आलोचना करना, तो उनको arthritis जैसे बिमारियां काफी दिखाई देती हैं, arthritis मतलब जोडों में दर्थ, कुछ लोग जो हैं कि जो, मतलब जिनको बहुत पीड़ा होती है, दर्थ है शरीर में, बहुत दर्थ देते हैं, और कुछ समझताने कि भी क्या हो गया है, दर्थ क्यों हैं, like somatoform disorder या pain disorder, ऐसी जो बिमारियां हैं कि जिसमें, या somatization disorder, psychiatric बिमारियां, जो मेरे अन्य वीडियो में आई हुई है, तो उनमें ये पाया गया है, कि ये लोगों को सजा, खुद को सजा देने की इच्छा रहती है, और खुद को सजा क्यों देने की इच्छा होती है, क्योंकि उनके दिमाग में यह होता है, कि मैंने बहुत जादा होते है, और वो लोगों में जादा दिखाई देते है, फिर कुछ लोगों का ऐसा होता है कि जो लोगों को कभी सारा tension है, या भाय है, और unknown डर है, बहुत डर है, समझताने की क्या हो रहा है, डर, मतलब attack आजाएंगा इसका डर, कुछ नुखसान हो जाएंगा इसका डर, धन्दा नहीं चलेगा इसका डर, कोई कुछ बोल देंगा इसका डर, हरतम वो tense, anxious, ऐसे प्रकार के विखते रहते हैं, तो उनको जादातर गंजा पनाता है, या उनको पेट के अलसर होते हैं, या कभी सारे मानसी या शैरिक बिमारियां हो सकती है, तो जब हम psychotherapy क करते हैं, या counselling करते हैं, तो हम देखते हैं कि इसमें ये जो चीजे है, अलग-अलग-अलग भावना या विचार दिमाग में चलते हैं, उसमें से कौन से प्रभाव ही है, और वो source जो है, वो जो मूल है, वहाँ hammer करना पड़ता है, उसका कारण का है, मतलि विदर समझो cancer है तो cancer की दवाई देना है, ऐसा नहीं कि cancer की दवाई देना नहीं है, और उसके साथ-साथ कभी-कभी cancer की दवाई लागू होती नहीं है, आच्छा प्रभाव करती नहीं है, तो ये भी देखना पड़ता है, कभी अंदर source में क्या चल रहा है, source में गुस्ता है क्या, असनतोश है क्या जिसके वज़े से cancer ठीक नहीं हो रहा है तो ऐसे हम जब देखते हैं तो counseling में इसका काफी सारा फायदा होता है counseling में लोगों का depression या लोगों का जो bodily disorders है या bodily pain disorder है somatoform disorder, depression है, mania है या अन्य कोई anxiety है, panic chronic attacks है, तो इसके source में जाने के लिए बहुत काम में आता है कि दिमाग में विचार कौन से और भावनाय कौन सी, वहाँ है ते हम आप hammer करते हो, definitely यह जो बाकी जो बीमारी हैं उससे आपको मुक्ति मिल सकती है, मुझे आपको अच्छा लागा तो जरूर शेर करो, सब्सक्राइब करो, thank you very much करो बाकी जो जो बाकी जो बीमारी है